हिंदुस्तान में अगर british साम्राज्य में सबसे क्रूर चेहरा कहीं दिखा था तो वो था जलियांवाला बाग। गेट बंद करके जब general dyer ने निहत्थे औरतों और मासूमों पर गोलियां चलाईं, तब पूरे इंसानियत का सिर शर्म से झुक चुका था। आज भी जब कोई जलियांवाला बाग की कहानी सुनाता है तो पूरे शरीर में एक सीरन सी होने लगती है। लेकिन आज crime tak पर मैं DIPAK SINGH आपको आज़ाद भारत में उस जलियांवाले कांड की कहानी सुनाऊंगा जिसके जख्म बहत्तर साल बाद आज भी जिंदा हैं। जगह थी झारखंड की खरसवा गांव। जमशेदपुर एयरपोर्ट से इसकी दूरी लगभग पचास किलोमीटर की होगी। उड़ीसा और झारखंड के बॉर्डर पर बसे इस छोटे से गांव ने आज़ाद हिंदुस्तान की पूरी राजनीति को हिलाकर रख दिया था। जंगलों से घिरे रहने वाले खरसवा गांव आदिवासियों के सबसे पसंदीदा गांव में से एक था। खनिज में संपन्न होने के कारण उड़ीसा और bihar दोनों ही इसे अपने पास रखना चाहते थे। आखिर आता हुआ पैसा किसको बुरा लगता है? फैसला हुआ कि इसे उड़ीसा को दिया जाए, लेकिन खरसवा गांव के आदिवासी ना तो bihar में जाना चाहते थे और ना ही उड़ीसा में। वो अपने लिए एक अलग राज्य की मांग कर रहे थे। इसी सिलसिले में एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को नदी किनारे जनसभा आयोजित की गई। सभा के बीच एक राय बनी कि ये उड़ीसा में शामिल होंगे और अपनी एक अलग पहचान कायम करेंगे। इसमें बच्चे, बूढ़े, नौजवान और महिलाओं ने भी जमकर भाग लिया। पूरे रास्ते आज़ादी के नारे लगाए जा रहे थे। नारा था, रोटी पकौड़ी तेल में, विजय पानी जेल में। अब कौन है विजय पानी? उन्नीस सौ अड़तालीस में भारत एक बड़े बदलाव से गुजर रहा था, इसलिए तत्कालीन तौर पर उड़ीसा का मुख्यमंत्री विजय पानी को बनाया गया। अपने खिलाफ उठती आवाज़ को दबाने के लिए पानी आज़ाद भारत का सबसे खौफनाक षड्यंत्र रचते हैं। एक जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को आदिवासियों की सभा खत्म होते ही मुख्यमंत्री ने उन पर फायर करने के ऑर्डर दिए। ऑर्डर मिलते ही करीब आधे घंटे तक उड़ीसा पुलिस के जवानों ने कई राउंड फायर निहत्थे लोगों पर खोल दी। लोग किसी कटे हुए पेड़ की तरह जहां तहां गिर रहे थे। जान बचाने के लिए लोग जमीन पर लेट गए, लेकिन फिर भी बंदूक की गोली उनका पीछा नहीं छोड़ रही थी। पास ही एक कुआं था जहां कई लोग जान बचाने के लिए कूद तो गए, लेकिन एक के बाद एक ऊपर से गिरती लाशों के कारण दम घुटने से कईयों की मौत उसी कुएं में हो गई। लाशों को उड़ीसा सरकार के सैनिकों ने चारों ओर से घेर रखा था। सैनिकों ने किसी भी घायल को वहां से बाहर जाने नहीं दिया और ना ही घायलों की मदद के लिए किसी को अंदर आने की अनुमति दी। घटना के बाद शाम होते ही उड़ीसा सरकार के सैनिकों की ओर से पूरे नरसंहार का सबूत मिटाने की पुरजोर कोशिश की गई।
ऐसा कहा जाता है कि इस पूरे नरसंहार के ठीक बाद सरकार ने आदिवासियों के दिल जीतने के लिए कपड़े और पैसे भी भिजवाए, जिसे लोगों ने सिरे से ठुकरा दिया। आदिवासी किसी भी हाल में उड़ीसा में नहीं जाना चाहते थे। शायद यही वो वजह थी कि खरसवा गांव आज झारखंड में है, उड़ीसा में नहीं। इसी तरीके की और भी क्राइम वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।